बेरोजगारी भत्ते पर निर्भर मत रहो, सीखो और कमाओ आत्म निर्भर बनो बेरोजगारी भत्ता बेमानी है, प्रदेश का एक भी युवा बेरोजगार नहीं होगा, वो काम सीखेगा भी और कमाएगा भी रोजगार पाकर खुद को आत्म निर्भर बनाने के साथ आत्म निर्भर प्रदेश और देश का निर्मान करेगा कुछ इसी संकल्प के साथ प्रदेश के माननिय मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंग चौहान प्रदेश में शुरू करने जा रहे है मुख्यमंत्री सीखो कमाव योजना जिसे कैबिनेट से मन्जूरी मिल चुकी है योजना का उद्देश है मध्यप्रदेश का रहने वाला हर युवा कौशल प्रशिक्षन हासिल करे इस योजना की खास बात ये है कि काम सीखने के बदले युवाओ को उनकी शैक्षनिक योगिता अनुसार स्टाइपन भी दिया जाएगा जिसकी अवधी एक साल है योजना के लिए पोर्टिल भी बनाया गया है 18 से 29 साल के युवा योजना के अंतरगर रोजगार के लिए कौशल सीखने के पात्र होंगे करीब एक करोड के बजट वाली इस योजना में अधिक्तम एक लाख युवाओ को प्रशिक्षन दिया जाएगा प्रशिक्षन के बाद कौशल विकास इवं रोजगार निर्मान बोर्ट द्वारा स्टेट कांसल फॉर वोकेशनल ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा बारवी पास युवाओं को 8000 रुपे प्रतीमा ITI उत्तीर्ण को 8500 रुपे डिपलोमा हासल कर चुके युवा 9000 रुपे प्रतीमा स्टाइपेंड पाएंगे सनातक या उच्च शैक्षनिक योगिता वालों को मिलेंगे 10,000 रुपे प्रतीमा स्टाइपेंड मिलने वाली स्टाइपेंड में 75% हिस्सा सरकार का और 25% कम्पनी का होगा स्टाइपेंड की 75% राशी मध्यप्रदेश सरकार की ओर से प्रशिक्षनार्थ्यू को डी बी टी से भुकतान की जाएगी संबंदित प्रतिष्ठान को स्टाइपेंड की 25 प्रतिशत राशी प्रशिक्षुनार्थी के बैंक खाते में जमा करवानी होगी अपने बेरोध्यार बेटा बेटियों के लिए एक नई योजना को कैविनेट ने मंजूरी दी है मुख मंत्री सीखो कमाओ योजना काम बच्चों को सिखाए जाएंगे काम सिखाने के लिए ये अलग-अलग जो चाहे वो इंडस्टीज हो बड़े उद्धोग हों MSME उद्धोग हो या सर्विस सेक्टर हो उसके साथ सो काम अलग-अलग सिखाए जाएंगे लेकिन काम सीखने के बदले हम बच्चों को पैसा देंगे और डीवीटी के मादधम सी ये पैसा उनके खातों में जाएगा मध्यप्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री सीखो कमाव योजना में प्रशिक्षन के लिए 703 कार्यक्षेत्र चुने हैं इसमें विनिर्मान क्षेत्र, इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल, मेकनिकल, सिविल, प्रबंधन, मार्केटिंग, होटेल मैनेजमेंट, टूरिजम, ट्रेवल, अस्पताल, रेल्वे, आईटी सेक्टर, सॉफ्ट्वेर जिवलाप्मेंट, बांकिंग, बीमा, लेखा अकाउंटन्ट और अन्यवित्य सेवाओं से जुड़े प्रतिष्ठानों को जोड़ा जाएगा, मीडिया, कलाक, कानूनी और विधी सेवाएं, शिक्षा, प्रशिक्षन, तदा सेवाक्षेत्र में कारेरत प्रतिष्ठान भी योजना में शामिल होंगे, योजना में शामि कर आवेधन कर सकेंगे, संस्थान रजिस्टर्ड युवाओं का सिलेक्षन कर ओफर देंगे, युवा, संस्थान और सरकार के लिए ओनलाइन एग्रिमेंट साइन किया जाएगा, on the job training, मासिक स्टाइपन और फिर मूल्यांकन और प्रमानी करण का चरण पूरा होगा युवाओं को अपने पैरों पर मस्बूती से खड़ा करने में, मददगार मुख्यमंत्री सीखो कमाओ यूजना से, नौकरी करने के अलावा, युवा स्वयम के व्यवसाय के साथ स्वरोजगार भी स्थापित कर सकते हैं प्रदेश के मुख्यमंत्री माननिय श्री शिवराज सिंग चौहान ने कहा है, कि स्वाभिमान और सम्मान का प्रतीक कहलाने वाली इस योजना का प्रारंभिक लक्ष, एक लाग युवाओं को इससे जोड़ना है 7 जून 2023 से ट्रेनिंग देने वाले संस्थानों का पंजियन शुरू होगा 15 जून 2023 से युवाओं का पंजियन शुरू होगा 15 जुलाई 2023 से युवाओं का अलग-अलग कंपनियों में प्लेस्मेंट होने लगेगा 31 जुलाई 2023 से सरकार और ट्रेनिंग देने वाले संस्थानों का ओनलाइन अनुबंध 1 अगस्त 2023 से युवाओ का काम सीखना शुरू हो जाएगा 30 सितंबर 2023 से युवाओ को स्टाइपेंड मिलने लगेगा कौशल उन्नयन से युवाओ के लिए रोजगार के अवसर बढ़ेंगे और कमाई का बहतर मार्ग प्रशस्त होगा प्रदेश के मुखिया और बच्चों के शिवराज मामा मानते हैं कि युवाओ में हुनर की कमी नहीं है उन्हें केवल एक दिशा देने की जरूरत है इस युजना के तहट युवाओ को नए अवसर के साथ अपने मनमाफिक काम सीखने का मौका मिलेगा मध्य प्रदेश में सामाजिक बदलाव की क्रांती हो रही है जिसमें युवाओ की भागिदारी प्रमुग है मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना से प्रदेश का युवा सक्षम और स्वाभिमानी होगा तो आत्म निर्भर मध्य प्रदेश के कदमों को गती मिलेगी